Hello and welcome to my channel CivilConstruction. आज का जो हमारा टॉपिक है वो रहेगा how to calculate self load of column, beam, slab and brick wall. जब भी हम कोई स्ट्रक्चर बनाते हैं तो उसके मेन कंपोनेंट्स क्या होते हैं? वो होते हैं Column, Beam, Slab और Brick Wall. तो हमें क्या चाहिए होता है, जब भी हम कोई स्ट्रक्चर डिज़ाइन या फाउंडेशन उसकी डिज़ाइन करनी हो तो हम पूरे स्ट्रक्चर का डेड लोड कैलकुलेट करते हैं। अब डेड लोड के लिए हमें क्या-क्या चाहिए होता है? हमें जो इंडिविजुअल कंपोनेंट्स हैं, जैसे कि Column का हमें सेल्फ लोड पता होना चाहिए, Beam का सेल्फ लोड पता होना चाहिए, Slab का सेल्फ लोड पता होना चाहिए और वॉल का सेल्फ लोड पता होना चाहिए। उससे हम पूरा डेड लोड कैलकुलेट करते हैं स्ट्रक्चर का। अब हम सेल्फ लोड किसी भी कंपोनेंट का कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, उसके दो तरीके होते हैं। तो मैंने एक तरीका जो है वो आपको मैं इस वीडियो में बताऊंगा, दूसरे तरीके का मैं आइडिया दे दूंगा, वो भी ऑलमोस्ट सिमिलर है बट मैं उसका भी आइडिया दे दूंगा कि कैसे उस वे से भी हम सेल्फ लोड किसी भी कंपोनेंट जैसे कि Column, Beam, Slab या Brick Wall का कैलकुलेट कर सकते हैं। अब सबसे पहले हम पहला कंपोनेंट ले लेते हैं, वो होगा self load of the column, यानी कि Column का अपना लोड कितना आता है जब भी, भी हम कोई स्ट्रक्चर बनाते हैं। तो फॉर एग्जांपल हमारे पास ये एक Column है, ये एक Column है, ठीक है, जिसकी हाइट कितनी है, हाइट 3 मीटर है और उसकी एक डायमेंशन है 225 mm और ये वाली डायमेंशन है 450 mm, ठीक है। अब हमें इसका सेल्फ लोड कैलकुलेट करना है, ठीक है। अब हमें पता है यूनिट वेट ऑफ आरसीसी कितना होता है, यानी कि रेनफोर्स सीमेंट कंक्रीट का यूनिट वेट कितना होता है वो हमें पता है 2500 केजी पर मीटर क्यूब। ये आरसीसी की बात कर रहा हूँ। जैसे हमारे पीसीसी कंक्रीट का हमें क्या होता है 2400 होता है, वैसे ही आरसीसी का 2500 केजी पर मीटर क्यूब होता है। अगर हम किलो न्यूटन में मेंशन करें उसको, वो क्या बन जाता है 25 किलो न्यूटन पर मीटर क्यूब। तो ये कैसे हो जाता है, जैसे कि हमें पता है 1 KG is equal to 10 newton, ठीक है। उसी हिसाब से हम कन्वर्ट कर लेते हैं केजी को न्यूटन में, तो वो बन जाएगा 25 किलो न्यूटन पर मीटर क्यूब, ठीक है। तो इसने अब नेक्स्ट बता दिया, if we consider column size of 225 into 450 mm, ये इसका यहाँ से एरिया दिखाया गया है एंड हाइट कितनी है, 3 मीटर, जो मैंने आपको मेंशन कर दिया। तो हम अब self weight of the column कैसे कैलकुलेट करेंगे, वो हम कैलकुलेट कर लेंगे। पहले ये तीनों डायमेंशन यानी कि वॉल्यूम जो Column का होगा उसको मल्टीप्लाई कर लेंगे। ये 0.225 यानी कि हमने ये mm में था उसको मीटर में कन्वर्ट करके 0.225 आ गया, और ये वाली डायमेंशन इसको भी मीटर में कर लिया, 0.50 आ गया, इंटू 3 मीटर हाइट आ गया। तो इंटू हमने कर लिया इसको unit weight of the RCC. ये क्यों कर लिया, यानी कि हमें आरसीसी के unit weight of the RCC पता था वो कितना था, किलो न्यूटन पर मीटर क्यूब में, और इंटू हमने वॉल्यूम कर लिया, ये तीनों डायमेंशन थी, इंटू वॉल्यूम कर लेंगे metre cube, metre cube, metre cube cancel हो जाएगा और हमें लोड आ जाएगा किलो न्यूटन में। तो वही हमें आ गया self weight of the column is 7.59 kilo newton. अब ये तो हमारे पास आ गया self weight of the column. अब हमें क्या निकालना है, factored load of the column. जब भी, भी हम कोई स्ट्रक्चर डिजाइन करते हैं तो उसमें हम देखते थे, हम हमेशा फैक्टर ऑफ सेफ्टी लेके चलते हैं। वो फैक्टर ऑफ सेफ्टी कितना लेते हैं इसमें, वो हम लेते हैं 1.5। तो वही हमारा हो गया factored load of the column. तो हम क्या करेंगे, सिंपली जो self weight of the column आया था उसको 1.5 यानी कि फैक्टर ऑफ सेफ्टी से मल्टीप्लाई कर लेंगे, तो वो हमारे पास आ गया factored load of the column 11.39 kilo newton. यानी कि अगर कोई भी Column इस साइज का है और उसकी हाइट 3 मीटर है तो उसका फैक्टर्ड लोड यानी कि उसका सेल्फ लोड जो हम अज्यूम करते हैं फॉर स्ट्रक्चर डिजाइनिंग के लिए वो कितना हो जाता है, 11.38 किलो न्यूटन। ये वेरी कर सकता है साइज टू साइज पे भी। अब हमारे पास सेकंड आ जाता है self load of the beam. अब जब हम Beam का सेल्फ लोड कैलकुलेट करते हैं, जैसे कि हमें Column में हमें हाइट तो मेंशन होती है, वो स्टैंडर्ड हाइट होती है किसी भी Column के लिए, अगर 3 मीटर है तो सभी Column 3 मीटर के होंगे। बट बीम्स में ऐसा नहीं है, बीम्स में जो उनकी लेंथ होती है वो वेरी कर सकती है, कोई 3 मीटर का हो सकता है, वो कोई 4 मीटर का हो सकता है, कोई किसी लेंथ का हो सकता है। तो जो आ, इसका लोड आता है Beam का वो पर मीटर लेंथ में आता है, फॉर एग्जांपल किलो न्यूटन पर मीटर में आ जाएगा, ठीक है। If we consider beam size of 225 mm and 300 mm, for example हमने ये कोई Beam ले लिया है जिसका साइज क्या है जिसका साइज है ये एक डायमेंशन है 300 और एक डायमेंशन है 200 mm में, ठीक है। और लेंथ हम अज्यूम कर लेंगे पर मीटर लेंथ के हिसाब से 1 मीटर हमने अज्यूम कर लिया है, ठीक है। अगर हम 1 मीटर अज्यूम नहीं करेंगे वो पर मीटर लेंथ में आ जाएगा जो हमारे लोड आएगा। हमने 1 मीटर अज्यूम कर लिया सो that आपको कोई प्रॉब्लम हो। अब self weight of the beam यानी कि हमारा डायमेंशन जो होगी 0.25, इसको, आ, टू ट्वेंटी फाइव एम एम को हमने मीटर में कर लिया, point two two five into point three zero zero into one metre, यानी कि लेंथ हमने 1 मीटर ले ली, पर मीटर लेंथ के हिसाब से हमें पता चल जाएगा, ठीक है। 1 मीटर ले ली इंटू ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव क्या है यहाँ पे सेम जो यूनिट वेट हम आरसीसी का ले रहे हैं वो ही हम ले लेंगे, किलो न्यूटन में हम ले लेंगे। अगर हाँ मैं ये भी बताना भूल गया, अगर हम किलो न्यूटन में ले रहे हैं यूनिट वेट तो हमारा जो लोड आएगा वो भी किलो न्यूटन में आएगा। अगर हम केजी में लेके करेंगे तो वो केजी में आएगा, सिंपल, ठीक है। अब यहाँ पे अगर हम इन सबको मल्टीप्लाई करेंगे तो self weight of the beam कितना आ जाएगा, 1.69 किलो न्यूटन, ठीक है। अब factor load of the beam same हम फैक्टर ऑफ सेफ्टी 1.5 मल्टीप्लाई करेंगे 1.69 से, वो आ गया 2.53 किलो न्यूटन। अब हम ये पर मीटर में भी लिख सकते हैं क्योंकि हमने लेंथ 1 मीटर लिखी थी। अब मैंने यहाँ पे 1 मीटर से मल्टीप्लाई करा हुआ इसलिए मैंने पर मीटर में नहीं लिखा, अदरवाइज आप 1 से मल्टीप्लाई करने में कोई भी वैल्यू में चेंजेस नहीं आती हैं। तो आप अगर 1 मीटर से मल्टीप्लाई नहीं करेंगे तो आपका किस में आ जाएगा, किलो न्यूटन पर मीटर लेंथ में आपका सेल्फ लोड आ जाएगा Beam का। अब हमारे पास दो कंपोनेंट हो गए हैं, तो नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है self load of the slab. अब Slab का जो हमें थिकनेस जो दी गई है वो दी गई है 125 mm, ठीक है। बट जो साइज ऑफ द Slab हम अज्यूम कर रहे हैं वो 1 मीटर इंटू 1 मीटर कर रहे हैं, यानी कि ये पर स्क्वायर मीटर में हमें किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर में हमें लोड आ जाता है for in case of slab. अब हम 1 इंटू 1 भी मल्टीप्लाई कर लेंगे तो हमारा किलो न्यूटन में भी मेंशन कर दूंगा, अदरवाइज आप 1 इंटू 1 मल्टीप्लाई नहीं करें तो ये किलो न्यूटन पर स्क्वायर मीटर में आपका लोड आ जाएगा। तो जैस, जितना आपका स्क्वायर मीटर में Slab होगा उससे मल्टीप्लाई करके आप डायरेक्ट अपना लोड भी कैलकुलेट कर सकते हैं। तो इस केस में मैं 1 इंटू 1 मानूंगा कि एक 1 इंटू 1 मीटर की Slab है जिसकी 1 मीटर 1 मीटर और उसकी जो थिकनेस है वो कितनी है, वो थिकनेस है 125, ये है 125 mm। तो हम self weight of the slab calculate कर लेंगे, ये थिकनेस आ गई इंटू लेंथ इंटू ब्रेड्थ, जो 1 इंटू 1 मीटर का Slab हमने ले लिया, into unit weight of the RCC। तो ये आ जाएगा हमारे पास self weight of the slab in kilo newton. अब फैक्टर लोड हम Slab का कैलकुलेट कर लेंगे, वो आ गया 1.5 इंटू 3.125, वो आ जाएगा 4.69 किलो न्यूटन। अब यहाँ पे क्या है, एक नोट भी है, इसमें क्या कहता है, consider live load on the roof. जैसे हम Self Load किसी भी Slab का निकाल रहे हैं तो होता क्या है, उस पर लाइव लोड भी हम अज्यूम करते हैं। तो ये self load of the slab के साथ साथ हमें ये भी ऐड करना पड़ता है जब भी, भी हम कोई structure डिज़ाइन करते हैं। सो मैं आपको ये थोड़ा ब्रीफ कर दूं, ये चीज़ें भी ऐड हो जाता हैं, otherwise self load of the slab तो इतना ही आ जाएगा, बट हम जब भी, भी कोई structure करते हैं उसमें लोड कैलकुलेट करते हैं तो हम उसमें लाइव लोड जो हमारे Slab के ऊपर होता है वो भी कैलकुलेट करते हैं, वो ऐड करते हैं। वो कितना होता है, 1.5 किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर में। तो अब हमने पर मीटर स्क्वायर में यहाँ पे देखिए मेंशन करा, और फ्लोर फिनिश यानी कि अगर हमारे रूफ के ऊपर और भी फ्लोर्स हैं तो उसमें फिनिशिंग भी होती है, टाइल्स वगैरह लगते हैं या फ्लोर हम बनाते हैं तो उसका अलग से लोड होता है, वो होता है 1 किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। अब यानी कि यहाँ पे पर मीटर स्क्वायर में बताया गया है, तो हमने ऑलरेडी अज्यूम करा 1 इंटू वन मीटर कि हम Slab लेंगे, तो, तो ये मीटर स्क्वायर भी हम ख़त्म कर सकते हैं। तो total load of the slab कितना हो जाएगा, ये ऐड कर लेंगे प्लस 1.5 प्लस 1, तो ये आ गया 7.19 किलो न्यूटन। अब कोई यहाँ पे कंफ्यूज नहीं हो जाइए कि ये किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर में है और ये किलो न्यूटन में है। होता क्या है, अगर 1.5 किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर में है बट हमने इसका साइज 1 मीटर इंटू 1 मीटर ले लिया है, तो इन दोनों को मीटर स्क्वायर और ये मीटर स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, वो आ जाएगा 1.5 ही आ जाएगा किलो न्यूटन। तो हमने डायरेक्ट ये वैल्यूज ले रखी हैं, तो हमारे पास टोटल लोड आ जाएगा self load of the slab including live load plus floor finish, वो आ जाएगा 7.19 किलो न्यूटन। अब नेक्स्ट कंपोनेंट आ जाता है हमारे पास वॉल्स। अब वॉल्स का जब हम Self Load कैलकुलेट करते हैं उससे पहले हमें क्या पता होना चाहिए, ब्रिक का जो डेंसिटी है वो पता होना चाहिए। अब ब्रिक की जो डेंसिटी है वो वेरी करती है फ्रॉम 1500 टू 2000 केजी पर मीटर क्यूब में, ठीक है, जिसको हम 1.5 टू 2 किलो न्यूटन पर मीटर भी कर सकते हैं इन केस ऑफ जब हम किलो न्यूटन में कन्वर्ट कर लेंगे, ठीक है।
अगर हम कंसीडर करते हैं वॉल थिकनेस है वो है 225 mm और हाइट कितनी है 3 मीटर है और लेंथ हम 1 मीटर ही रखेंगे, ठीक है, क्योंकि लेंथ तो वॉल की कितनी भी हो सकती है, तो हम अज्यूम कर लेंगे 1 मीटर लेंथ, यानी कि जो लोड आएगा वो आ जाएगा पर रनिंग मीटर में आ जाएगा, ठीक है। अब self load of the brick, यानी कि हमने इसको मीटर में कर लिया point two two five into three metre height आ गई इंटू 1 मीटर हमारे पास लेंथ आ गया और 2 मीटर या 2 किलो न्यूटन यहाँ पे क्या आ गया, यहाँ पे आ गया डेंसिटी ऑफ द ब्रिक। हमने वो अज्यूम कर लिया ज़्यादा वाला डेंसिटी, जो रेंज थी 1.5 से 2, हम 2 ही अज्यूम करके यहाँ पे कैलकुलेशन कर रहे हैं और उससे सेल्फ लोड आ गया 1.35 किलो न्यूटन। अब ये इतना आ गया। अब हमने फैक्टर्ड लोड हमें कैलकुलेट करना Brick Wall का, उसको हमने 1.35 को मल्टीप्लाई कर लिया 1.5, जो कि फैक्टर ऑफ सेफ्टी था वो आ गया 2.025 किलो न्यूटन, ये पर मीटर लेंथ के लिए आया है, ठीक है। अब मैंने 1 मीटर मल्टीप्लाई कर लिया इसलिए मैंने पर मीटर नहीं लिखा, अदरवाइज ये 1 मीटर मीन्स पर मीटर लेंथ में ही। अब दूसरा मेथड क्या है, दूसरे मेथड से हम कैसे सेल्फ लोड कैलकुलेट कर सकते हैं वो है, फॉर एग्जांपल जैसे हमने इसमें आरसीसी का यूनिट वेट अज्यूम किया था, तो उसमें एक केस में क्या हम पीसीसी का यूनिट वेट अज्यूम कर लेते हैं, वो हो जाता है 2400 केजी पर मीटर क्यूब, यानी कि जो कंक्रीट का यूनिट वेट होता है वो 2400 होता है और आरसीसी का होता है वो 2500 होता है। तो इस केस में डिफरेंस सिर्फ ये हो जाता है, हम कंक्रीट का वेट जो होता है वो अलग से कैलकुलेट करते हैं और स्टील का जो वेट होता है वो अलग से कैलकुलेट करते हैं, देन हम इनको ऐड कर देते हैं। तो वो कैसे करेंगे, कंक्रीट का वेट हम जो Column का वॉल्यूम होगा जो इन तीनों डायमेंशन को मल्टीप्लाई करके आएगा इनटू हम ये जो यूनिट वेट था 2400 केजी पर मीटर क्यूब और 24 किलो न्यूटन पर मीटर क्यूब, इसको हम मल्टीप्लाई करके कंक्रीट का वेट आ जाएगा। और स्टील का वेट कैसे निकालेंगे, वॉल्यूम जो होगा Column का वो into percentage of steel. For example column से का percentage of steel 1 to 6% रहता है, तो हम मान लेंगे 2% है, तो 2 डिवाइडेड बाय 100 वो कितना हो गया, वो हो जाएगा वॉल्यूम इंटू 2.02, ठीक है, 0.02, तो इससे हमारा स्टील का वेट आ जाएगा, ठीक है। तो, तो स्टील का वेट प्लस कंक्रीट का वेट हमारे पास क्या आ जाएगा, टोटल वेट आ जाएगा, यानी कि लोड। तो उसका हम फैक्टर्ड लोड बनाने के लिए क्या करेंगे, फैक्टर ऑफ सेफ्टी जो होता है 1.5 से मल्टीप्लाई करेंगे। तो ऐसे भी हम Self load of the column, beam और Slab का कर सकते हैं by assuming certain percentage of steel, 1%, 2%, 3%, जितना भी हम परसेंटेज ऑफ स्टील लगना है उस पर्टिकुलर कंपोनेंट में, स्टील Column, Beam या Slab में, तो उस हिसाब से हम अज्यूम करके हम उस तरह से भी सेल्फ लोड कैलकुलेट कर सकते हैं। तो इस वे से ज़्यादा इजी था, कन्वीनियंट था। आरसीसी का डायरेक्ट हमने, अ, यूनिट वेट ले लिया तो हमने उसी हिसाब से सेल्फ वेट कैलकुलेट कर लिया। तो मैंने दूसरे मेथड का भी थोड़ा आइडिया दे दिया आपको ब्रीफली, तो आप वैसे भी कैलकुलेट कर सकते हैं। और आपको किसी भी टॉपिक पे अगर कोई भी वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके भी बता सकते हैं। Till then take care of yourself, good bye.